ज़िंदगी में कोई भी बात, कोई भी परिस्थिति या कोई भी काम इतना नहीं बिगड़ता कि हम उसे सुधार ना सकें। बस उस परिस्थिति को सुधारने के लिए या उस काम को सुधारने के लिए हमारे प्रयास सच्चे होने चाहिए। अगर हमारे प्रयास सच्चे हैं तो एक ना एक दिन वो बात ज़रूर सुधर जाएगी। हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से berealbesimple में। मैं पूजा आज आपके लिए लेकर आई हूँ एक नई वीडियो और इस वीडियो में आपके साथ शेयर करूंगी एक बरसात के दिन का मेरा रूटीन। जैसा कि आप लोगों को पता है कि दिल्ली में बरसात बहुत ज़्यादा हो रही है आजकल और कुछ नहीं पता, कभी तो बहुत ज़्यादा बारिश होती है, कभी बहुत ही कड़ी वाली धूप निकल आती है। तो आज कुछ ऐसा ही दिन था। सुबह के करीब चार बजे से ही बरसात चालू थी, धीरे धीरे हो रही थी हालांकि, लेकिन करीब सात साढ़े सात बजते बजते बहुत ही तेज़ हो गई थी बारिश और इसी वजह से आज बच्चों की हो गई छुट्टी। मतलब बरसात की वजह से ही कह सकते हो आप इस छुट्टी को। स्कूल से मैसेज आ गया था कि बच्चों की आज छुट्टी रहेगी क्योंकि बरसात बहुत ही तेज़ थी वाकई में। और मैं सुबह का जो भी काम होता है थोड़ा बहुत ही किया, ज़्यादा नहीं किया, थोड़े से स्लो स्पेस में ही आज काम कर रही थी मैं। और बाहर निकल के देखा तो कुछ बच्चे बारिश में नहा रहे थे, तो वानी का भी मन किया। हालांकि इसकी तबीयत एक दिन पहले थोड़ी सी बिगड़ गई थी, लेकिन फिर बारिश के आगे कहाँ इसको अपनी तबीयत दिखाई देती है। इसका भी मन किया कि मुझे भी बारिश में नहाना है और इसने मेरे को यहीं पे दरवाजे पे खड़ा रखा। हालांकि मैं शूट करने के लिए खड़ी थी, लेकिन ये मेरे को अंदर जाने ही नहीं दे रही थी कि आप यहीं पे खड़ी रहो और मैं बारिश में नहा लेती हूँ। तो इसको देखकर मुझे भी मेरे बचपन के दिन याद आ रहे हैं। और इसने फुल ऑन बारिश में मतलब करीब एक से डेढ़ घंटा मैं यहाँ पे खड़ी रही हूँ। बीच बीच में बस एक दो काम भी अंदर जाके करके आई हूँ और इसके साथ ही मैं यहाँ पे खड़ी रही। ये मैं शूट भी करती रही और यहाँ पे खड़ी भी रही और इसने पूरा मज़ा लिया बारिश का, पूरी ये गीली गीली हो गई। और बारिश हालांकि बहुत तेज़ थी तो इसको मज़े भी बहुत आए बारिश में नहाने में। और ये पानी आप देखिए कितनी तेज़ बारिश है कि सामने से पानी कितना तेज़ बह रहा है, ऊपर जो छत से आ रहा है। तो इसी चीज़ को देखते हुए मैं दोबारा से कहूँगी कि कोई भी rain वाटर हार्वेस्टिंग करवाता ही नहीं है, वरना ये सारा पानी यूज़ हो जाता, इस तरह से वेस्ट ना होता। और अब आ गई है ये दूसरी साइड, मतलब घर के ही दूसरी साइड। यहाँ पे बराबर में हमारे गाय भैंसों को बांधने के लिए एक जगह बनाई हुई है, तो उसके ऊपर टीन की छत गिरी हुई है, तो उस टीन की छत पे से होके पानी नीचे आ रहा है, जिसको ये शावर की तरह से इस्तेमाल कर रही है। बार बार इस पानी में उछलती है और फिर आके शावर के नीचे खड़ी हो जाती है। और don't worry, ये पानी बिल्कुल क्लीन है क्योंकि टीन की छत ऊपर से बिल्कुल साफ़ सुथरी है। तो आज इसका फुल ऑन डे है, मतलब जितना भी इसका मन करेगा ये उतनी ही बारिश में नहाएगी। और इसको देख के कभी-कभी मुझे लगता है, मतलब मुझे यकीन ही नहीं आता कि ये ग्यारह साल की हो गई है। हालांकि बातें इसकी इतनी बड़ी-बड़ी हैं कि देख के लगता भी नहीं कि ये ग्यारह साल की है।
बातें ये बहुत बड़ी बड़ी करती है, मतलब बहुत सी बातें ऐसी होती हैं कि जिनसे मैं परेशान हो जाती हूँ या किसी बात से मैं दुखी हूँ तो मुझे बड़ा अच्छे से समझाती है और तब मैं सोचती हूँ कि क्या वाकई में ये ग्यारह साल की ही है, और फिर दो मिनट में ही इसका <laughs> बचपना निकल आता है। तो यहाँ पे आप देखिए इसका फुल ऑन डांस भी चालू है। थोड़ा बहुत डांस की प्रैक्टिस ये स्कूल में करती रहती है, तो वही डांस ये आज यहाँ पे बारिश में दिखा रही है और पूरी तरह से इसने अपने आप को भिगोया है, मतलब ज़रा सा भी इसने चांस नहीं छोड़ा बारिश में नहाने का। हालांकि मुझे लग रहा था कहीं तबीयत ना ख़राब हो जाए, लेकिन फिर मैंने सोचा कोई बात नहीं, बारिश रोज़ रोज़ नहीं आती है, हल्की फुल्की तबीयत बिगड़ भी गई तो मैं दवाई दे दूँगी। बच्चों को बारिश में नहाने से नहीं रोकना चाहिए, अगर वो नहा रहे हैं तो नहाने देना चाहिए। बचपन के ये दिन दोबारा से लौट के नहीं आएंगे। जैसे कि इंस्टाग्राम पे एक रील मैं देख रही हूँ आजकल, मतलब मैंने देखी है, वो ट्रेंडिंग पे शायद चल रही है, तो उसमें कहा जाता ना है कि बचपन हर गम से बेगाना होता है, तो वही वाली फीलिंग मुझे यहाँ पे आ रही है इसको देख के कि वाकई में चाहे कुछ भी परेशानी हो लेकिन बचपन में हमें कुछ भी फील होता ही नहीं है। हाँ, ये बात और है कि बचपन के गुज़र जाने के बाद फिर पूरी लाइफ आपको उसका मलाल रहता है कि काश हम दोबारा से अपने बचपन में वापस जा सकें। तो इसलिए जितना भी अपने बच्चों को आप जीने दे सकें, अपना बचपन जीने दें और उसमें ही आप अपना भी बचपन ढूंढने की कोशिश करें। तो देखिए यहाँ पे मैं खड़ी हुई हूँ दरवाज़े पे, इसकी कहना चाहिए कि पहरेदारी पे, क्योंकि इसने मेरे को यहीं पे खड़ा किया हुआ है और अब करीब एक से डेढ़ घंटा हो चुका है। अब मुझे इसे अंदर बुलाना है क्योंकि उसके बाद हमें करना है नाश्ता। तो बीच-बीच में जाके मैं बोल रही थी ना कि एक दो काम मैं करके आई हूँ, तो मैं यही करके आई थी। मैंने macroni बनाई है आज नाश्ते में, इसी ने बोला था। सिंपल टमाटर प्याज का छोंक लगा के मैंने बनाई है, कोई ज़्यादा लंबी इसकी रेसिपी नहीं है, इसलिए मैंने रिकॉर्ड भी नहीं की। हाँ, नेक्स्ट टाइम कभी अगर अलग से बनाया तो मैं ज़रूर रिकॉर्ड कर दूँगी। बारिश में खूब अच्छे से नहाने के बाद उसके बाद वानी नहा ली थी ताज़े पानी से और फिर हम सब ने मिलकर किया था ये गर्मा गर्म macroni का नाश्ता। और उसके बाद मुझे धोने थे कपड़े और साढ़े नौ पौने दस के करीब बारिश थोड़ी सी हल्की हो गई थी, मतलब रुकी तो नहीं थी लेकिन हल्की हो गई थी। तो मेरे पास इसके सिवा कोई और रास्ता नहीं था कि मैं थोड़ा सा भीग ही लूँ चाहे, लेकिन कपड़े धुल जाएँ। मुझे लगा था कि मैं कपड़े धो लेती हूँ और नीचे फिर उनको स्टैंड पे ला के सुखा दूँगी, एटलीस्ट वो धुल तो जाएँ। लेकिन खैर भगवान जी मेहरबान हुए और उन्होंने बारिश पूरी तरह से रोक दी। उसके बाद अच्छे से मौसम खुल भी गया था, धूप भी निकली थी और हवा भी चल रही थी। तो जितने कपड़े मैं ऊपर सुखा सकती थी मैंने लगभग सारे ही कपड़े ऊपर सुखा दिए और जब तक मैंने छत की सफाई वगैरह की तब तक खूब अच्छे से धूप निकल आई थी। हालांकि बाद में फिर से बारिश आई थी, लेकिन खैर करीब दो से ढाई घंटा बारिश रुकी रही थी और इस दौरान मेरे कपड़े खूब अच्छे से सूख गए थे, मतलब इतने सूख गए थे कि उनको मैं नीचे ले जाकर स्टैंड पे डाल सकती थी। और देखिए आप देख रहे हो हवा भी अच्छी खासी चल रही है। और ये वानी का <laughs> छोटा सा जो अपर था पहनने का, वो पहन के नहाई थी ना इसको, तो अब ये भी अच्छे से मैंने धुल दिया, सारी छत धो दी। और फिर मैं भी पूरी तरह से गिली हो गई, क्योंकि एक तो मैंने कहा जैसे थोड़ी थोड़ी सी बारिश आ रही थी और गर्मी कम होने का नाम नहीं ले रही, बारिश चाहे कितनी भी है लेकिन उमस और गर्मी ने बेहाल कर रखा है। तो अब मुझे दोबारा से नहाना है।
और अब आ गई मैं नहा के, सर भी धुलाए दोबारा से। और अब देखो अब इतनी धूप निकल गई है कि मेरी आंखें नहीं खुल रही अच्छे से। सिर्फ नहा के आई हूँ, बस ये समझ लीजिए कि पंद्रह बीस मिनट लगे उस बात उस काम में मुझे नीचे जाने में और नहा के आने में, और इतने में ही धूप निकल गई। खैर ये शुक्र है कि धूप निकल गई, जैसे भी होगा कपड़े सूख जाएंगे। और अब बज चुके हैं बारह और अब बनाना है मुझे लंच। और लंच ऐसा बनाऊंगी आज कि मतलब बरसात में अच्छा लगता है, तला भुना नहीं होगा लेकिन बरसात में अच्छा लगता है, तो वो बनाऊंगी। तो अभी चलते हैं नीचे, छत मैंने सारी साफ़ कर दी, कपड़े सूखते रहेंगे। और देखिए हवा भी चल रही है, तो धूप भी है और हवा भी चल रही है। तो उम्मीद करती हूँ कि आज शायद कपड़े सूख जाएं शाम तक, उसके बाद फिर प्रेस का भी काम होगा रात को। तो अभी चलती हूँ नीचे और लंच बनाते हैं।
और तीनों तार कपड़े से फुल हो गए थे, तो इस वजह से जो भी एक्स्ट्रा कपड़े थे, जो भी छोटे-छोटे कपड़े थे, वो मैंने यहाँ पे इस चारपाई पे सुखा दिए। और आप देख सकते हो धूप कितनी तेज़ निकली हुई है। एक तो बारिश के बाद वैसे ही पूरी चिलचिलाती हुई धूप निकलती है, उसमें आप अच्छे से आंखें भी नहीं खोल सकते। लेकिन हाँ, एक शुक्र रहा कि हवा चल रही थी, तो काफ़ी मतलब कहते हैं ना कि हवा निकल गई कपड़ों में से। उसके बाद तो खैर मुझे ये नीचे स्टैंड पे ले जाने ही पड़े थे, क्योंकि दो से ढाई घंटे के बाद बारिश बहुत तेज़ आई थी। और ये सभी चीज़ें मैंने यहीं पे रख दी हैं, अच्छे से धूप निकली है तो ये भी सूख जाएंगी। डस्टबिन जो नीचे का था वो भी धुल के मैंने अच्छे से रख दिया। अब चलते हैं नीचे लंच बनाने के लिए। और लंच में आज मैं बनाने वाली हूँ daal khichdi. तो ये मैंने एक बार पहले बनाई थी, आज दूसरी बार ही बना रही हूँ। पहली बार तो अच्छी नहीं बनी थी, इस बार देखती हूँ कैसी बनेगी। तो यहाँ पे मैंने चावल और मतलब एक कटोरी चावल है और एक कटोरी ही तीन तरह की दाल मिक्स की है मैंने इसमें। इसमें है मूंग दाल, अरहर दाल और मसूर की लाल वाली दाल। कुछ सामान रखा है तड़के के लिए, टमाटर, प्याज, हरी मिर्च, लहसुन और धनिया है, हरा धनिया और मटर भी मैं डालने वाली हूँ इसमें। लेकिन उससे पहले ये सेंधा नमक ख़त्म हो गया था। मैं रोज़ के खाने में सेंधा नमक ही इस्तेमाल करती हूँ। करीब पंद्रह साल हो गए हैं मुझे ये चेंज किए हुए अपने किचन में कि मैं सादा नमक इस्तेमाल नहीं करती, हमेशा सेंधा नमक ही इस्तेमाल करती हूँ। तो इसको ये डब्बा खाली हो गया था, रात खाली हुआ था एक्चुअली, और तभी मैंने इसको धो के अच्छे से रख दिया था डब्बे को, तो सुबह तक ये अच्छे से सूख गया।
और उसके बाद एक बार फिर से कपड़े से अच्छी तरह इसको साफ़ करके, ताकि कोई मॉइस्चर ना रहे इसमें, नमक को उसमें डाल के मैंने रख दिया है। और वो दाल चावल मैंने भिगो दिए थे, ज़्यादा नहीं, आप पंद्रह मिनट भी भिगो देंगे तो भी काम चलेगा। तो तड़के के लिए मैंने थोड़ा सा तेल लिया, उसमें मैंने लहसुन और प्याज को बारीक बारीक काट के डाला है। और काटा इसलिए है ताकि ताकि क्या मतलब ये बोलो कि मजबूरी में काटा है, नहीं तो मैं चॉपर में चॉप करती। और पिछली वाली वीडियो में आपने देखा ही था जब मैं राजमा बना रही थी तो चॉपर टूट गया था मुझसे, तो इस वजह से मैंने बारीक बारीक काट के डाला है। उसके बाद मैंने अदरक नहीं, उसके बाद मैंने टमाटर और हरी मिर्च डाली है, अदरक को थोड़ा सा कूट के डाला है। और यहाँ पे मैंने मटर भी डाली है थोड़ी सी, आप चाहो तो इसमें कोई और सब्ज़ी भी डाल सकते हो। आलू नहीं, आलू नहीं डाले मैंने इसमें। हाँ, उसके बाद मैंने ये चावल और दाल जो भिगो के रखे थे वो शामिल कर दिए हैं इसमें। और रेगुलर मसाले वही नमक, मिर्च, हल्दी। मिर्च तो शायद मैंने डाली भी नहीं क्योंकि हरी मिर्च डाली थी। खूब सारा हरा धनिया था मेरे पास और पानी मैंने इसमें एडजस्ट करके डाल दिया है। यानी कि जो भी दाल चावल मैंने भिगोए थे वो टोटल दो कटोरी थे, जो भी मतलब दाल चावल मिक्स होके हुए थे वो दो कटोरी हुए थे। तो मैंने चार कटोरी की जगह यहाँ पे पाँच कटोरी पानी डाला है, यानी एक कटोरी पानी एक्स्ट्रा। और यहाँ पे अभी किचन की हालत साफ़ सुथरी ही पड़ी है, ज़्यादा बिखरी हुई नहीं है। और बस थोड़ा सा काम मेरा बर्तनों का बाकी है, बहुत ज़्यादा नहीं, थोड़ा सा ही ये मुझे करना है। सुबह के नाश्ते के बर्तन अभी तक मैं कर नहीं पाई थी, तो बस अब एक से दो सीटी में ही, ज़्यादा नहीं, सिर्फ एक से दो सीटी में ही हमारी ये daal khichdi बनके तैयार हो जाएगी। और जब गर्मा गर्म इसको खाते हैं ना तो उसका स्वाद ही अलग आता है। तो दाल चावल तो आप बहुत बार खाते हैं, एक बार ये daal khichdi भी ट्राई करके देखिए। मैंने इसकी कंसिस्टेंसी थोड़ी सी गाढ़ी रखी है, आप चाहो तो इससे भी पतली बना सकते हो, लेकिन मैंने ज़्यादा पतली इसलिए नहीं बनाई कि इससे ज़्यादा पतली बनाऊंगी तो फिर हस्बैंड और बच्चे नहीं खाएंगे शायद। तो इस तरह से मैंने इसको निकाल लिया, थोड़ा सा हरा धनिया ऊपर से भी डाल दिया। हालांकि ये मेरी ही प्लेट है, बच्चे तो शायद हरा धनिया ऊपर से ना खाएं, पूछती हूँ अगर खाएंगे तो मैं डाल दूँगी। और फिर सबसे ज़रूरी है इसमें एक चम्मच घी ऊपर से ज़रूर डालें, इसके बिना इसका स्वाद नहीं आएगा बिल्कुल भी। बाकी जैसे मैंने बताया कि सब्जियां आप अपनी पसंद की इसमें डाल सकते हैं। और गर्मा गर्म ये daal khichdi बारिश के दिनों में इतनी स्वाद लगती है ना, मैं क्या ही बताऊं। और सबसे बड़ी बात कि बनाने में आसान है और सारी ही चीज़ें आपको इसमें मिल जाएंगी। दाल है, चावल है, सब्जियां हैं, घी डाल के आप ऊपर से खा रहे हैं। और ये प्लेट है बच्चों की, उनको मैंने दही के साथ दिया है। मैं दही नहीं खा रही हूँ अभी, जैसे मैंने पिछली वीडियो में भी बताया था कि मेरी थोड़ी सी मेडिक मेडिसिन चालू है, तो उसकी वजह से कुछ चीज़ों से मुझे परहेज़ करना पड़ रहा है।
लंच करने के बाद करीब एक से डेढ़ बजे का टाइम था या शायद दो बजे हुए थे, ठीक से देखा नहीं मैंने। ये एक पार्सल आया था फ़्लिपकार्ट से, जैसे कि मैंने पहले ही बताया इसी वीडियो में आपको कि इससे पहले वाली वीडियो में जब मैं राजमा बना रही थी तो चॉपर टूट गया था मुझसे, तो मैंने ये वाला चॉपर अब की बार ऑर्डर करके देखा था। ये थोड़ा सा डिफरेंट तरीके से वर्क करता है, तो मैंने सोचा कि इस बार इसको मंगा के देखती हूँ, लेकिन सही बताऊँ मुझे ये सही नहीं लगा। हालांकि अच्छा था लेकिन पता नहीं क्यों मुझे ये जचा नहीं, तो मैंने तो ये रिटर्न कर दिया था हालांकि। और ये इस तरह से था, तो पुश चॉपर इसको बोलते हैं, मतलब इसमें वो डोरी नहीं है खींचने वाली जो उसमें होती थी पुराने वाले चॉपर में। इसमें इस तरह से ये बटन है एक, इसको आप यहाँ से पुश करेंगे तो ऊपर से इसका जो मैकेनिज़्म है वो खुल जाएगा पुश करने का। और इसमें भी उसी तरह से ब्लेड्स हैं, ट्रांसपेरेंट जार है हालांकि, लेकिन फिर भी मुझे इसका फंक्शन सही नहीं लगा, इसलिए मैंने तो इसको रिटर्न किया। और इस तरह से ये चलता है। वानी ने खूब इंजॉय किया इसको चला के, लेकिन मुझे नहीं भाया ये, तो इसलिए मैंने इसको रिटर्न के लिए डाल दिया था। और ये शायद दो से तीन दिन के अंदर रिटर्न उन्होंने बोला था कि वो ले जाएंगे, तो हो सकता है दो से तीन दिन के अंदर वो रिटर्न इसका ले जाएं। बस उसके बाद हमारा चालू हुआ मस्ती टाइम। हमारा क्या है एक्चुअली वानी का। ये देखिए उसने आज सुबह नहाई थी ना बारिश में जैसे, तो उसके बाद सर तो धोना ही था उसको। अब सर धोआ हुआ है उसका, अच्छे से बाल सूख भी गए हैं इस टाइम तक। तो देखिए उसकी मस्ती अभी भी चालू है, अभी भी उसका डांस पूरा नहीं हुआ है। तो ये इस तरह से दिखा रही है, पता नहीं कहाँ कहाँ से वो ट्रिक सीखती है। इस तरह से मेरी तरफ आ रही थी और बोल रही थी कि बताओ मेरी गर्दन किधर है। और साथ में डांस तो उसका देख ही रहे हो आप, डांस उसका चालू है। तो आजकल वो, आजकल क्या काफ़ी पहले से, जैसे मैंने पहले भी बताया है कि वो ब्लैक पिंक की फ़ैन है। आजकल के ज़्यादातर बच्चे यही कोरियन ग्रुप्स के फ़ैन होते हैं। क्या आपके बच्चे भी कोरियन ग्रुप के फ़ैन हैं? बताइएगा मुझे COMMENT में। और तब तक आप इंजॉय कीजिए वानी का डांस। तो बस इतनी ही राहत दी ऊपर वाले ने। उसके बाद शुरू हो गई थी खूब तेज़ वाली बारिश। मैंने सारे कपड़े उतार लिए और मेरे पास कोई भी बाल्टी या ऐसा कुछ था नहीं, तो जो टब ऊपर रखा था ना जिसमें मैं कपड़े धोती हूँ वो अच्छे से सूखा हुआ था, उसी में मैंने सारे कपड़े भर लिए हैं। और अभी आगे की क्लिप में सुनिए बादलों की तेज़ आवाज़।
अब करीब दो तीन घंटे रुकने के बाद भगवान जी खूब अच्छे से बरसे थे और बादलों की आवाज़ आपने सुनी ही है। वाकई में डर लग रहा था, इतनी तेज़ तेज़ बादल कड़क रहे थे। उसके बाद बारिश थोड़ी सी कम हुई तो ये मैडम बैठ गई हैं यहाँ पे आके और इसका दोबारा से मन कर रहा था, मतलब सुबह नहा के इसका मन नहीं भरा, इसका दोबारा से मन कर रहा था, तो इसीलिए यहाँ पे बैठी है ये, कह रही है कि ठंडी हवा का मज़ा ले रही हूँ। और ये स्टैंड आज पूरा भर गया कपड़ों से, क्योंकि कपड़े मैंने बहुत ज़्यादा धोए थे। खैर किसी तरह करके मैंने सुखा तो दिए हैं सारे कपड़े, और ये शायद रात भर में सूखे या अगले दिन तक भी सूखे। पंखा मैंने चला दिया है और ये पंखा तो अब 24 घंटे चलने वाला है इसके ऊपर। लेकिन हाँ, इतनी राहत हो गई कि कपड़े कुछ सूख गए, कुछ रह गए, और फिर अब स्टैंड पे मैंने डाल दिए हैं तो अच्छे से सूख जाएंगे। और ये स्टैंड भाई इतना मेरे काम आता है, मैं क्या बताऊँ। फ़्लिपकार्ट से मैंने मंगाया था, आप लोग चाहेंगे तो मैं इसका अच्छे से रिव्यू भी करके दिखा दूँगी आपको। ये बहुत ही ज़्यादा काम आता है और घर में काम आने वाली एक बहुत ही अच्छी चीज़ है ये, ख़ास तौर से अब बरसात के मौसम में। तो यहाँ पे देखिए ऊपर जाल है, तो जैसे ही तेज़ बारिश आती है तो थोड़ा बहुत पानी यहाँ पे आ जाता है ऊपर जाल में से, उसी को मैं वाइपर से साफ़ कर रही हूँ। ज़्यादा नहीं लेकिन थोड़ा बहुत आता ज़रूर है। तो यहाँ पे सूख रहे हैं हमारे कपड़े। तो यहाँ तक तो हुआ एक बरसात के दिन का मेरा रूटीन। अब मैं आपके साथ एक स्पेशल बात शेयर कर रही हूँ। यहाँ पे कुछ comments हैं जो मुझे मेरी वीडियोस में पिछले एक साल में मिले हैं, क्योंकि अगस्त में मुझे एक साल होने वाला है यूट्यूब पे। बहुत ज़्यादा सब्सक्राइबर मैंने अभी तक नहीं कमाए हैं, बहुत ज़्यादा मेरे वीडियोस पे COMMENT भी नहीं हैं, लेकिन जो भी दो चार दस COMMENT हैं वो मेरे लिए बहुत ही बेशकीमती हैं। और आप लोगों ने अपना टाइम निकाल कर मेरी वीडियोस देखी और भले ही एक COMMENT किया लेकिन COMMENT किया, उसके लिए आप लोगों का दिल से शुक्रिया, बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों का। और अभी थोड़े दिन पहले ही, करीब दो दिन पहले की ही बात है शायद, दो से तीन दिन पहले की, मुझे बॉम्बे हैंगर करके कोई आईडी है, वहाँ से एक COMMENT मिला और उस COMMENT ने मेरा दिन बना दिया। मतलब मुझे लगा कि चाहे लाखों में या हज़ारों में मेरे सब्सक्राइबर नहीं हैं, लेकिन कोई तो है जो मेरे एफ़र्ट्स की कदर कर रहा है, उन्हें अप्रिशिएट कर रहा है और सोच रहा है कि मैं आगे बढ़ पाऊँगी। तो जो भी मेरी वीडियोस पे COMMENT करते हैं, जो भी आप लोग मतलब मेरी वीडियोस देखते हैं, आप लोगों का बहुत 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 शुक्रिया, दिल से आप लोगों का धन्यवाद। और यूं ही मेरे साथ कनेक्टेड रहिए और बने रहिए। और ये है वो COMMENT जिसके बारे में मैं बात कर रही थी, आप लोग प्लीज़ पढ़ सकते हैं इसको। बस यहीं तक मैंने शूट किया था। रात में मैंने हालांकि idli और सांभर बनाया था और मैं रेसिपी शूट करना चाहती थी, लेकिन मेरे फ़ोन की मेमोरी फुल हो गई, तो मैंने सिर्फ यहाँ पे कुछ फ़ोटोज़ ही क्लिक किए हैं। नेक्स्ट टाइम जब बनाऊंगी तो ज़रूर आप लोगों के साथ रेसिपी शेयर करूंगी। तो बस चलती हूँ। वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को SUBSCRIBE कीजिएगा और अपना खूब सारा ध्यान रखिएगा। Thank you so much for watching.